ये मुकाबला गुजरात के लिए चुनौकी है ना किवल अपने घर पर अन बीटन रहने का रिकॉर्ड कायम रखना है बलकि दिल्ली से भी ना हारने का रिकॉर्ड कायम रखना है ये मुकाबला है दिल्ली के युवा रेडर्स और गुजरात के युवा डिफेंडर्स के नवीन कुमार गोयत पूरा नाम है मोनू गोयत के गाउं से हैं और उन्हीं की तरह लाजवाब कॉम में नवीन तो निश्चत तोर परफॉर्म में हैं मोनू थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं और यह मुश्किल काम होगा लेकिन इनका फुट फूर बहुत पिसी है जर्की है जहांसा दे सकते हैं लेकिन किसको क्या इल्टी लॉटेंगे दूनों कॉनर अपनी जगह पर है और दिल्ली के चार में से तीन खिलाडी में डिफेंडर है बहुत दीप गए यह काम किया जो गिंदर ने टीम के दो कवर हैं लेप्ट साइड में बलकुल सुनील कुमार दाइव लगी मिराज आउट मिराज आज इस मैच में तीसरे मरतभा शिकार बने हैं गुराध की डिफेंस का दीफेंस का तो हाफ टाइम से पहले की यहीं टहानी रिड़ास नहीं चल पाएं बिलकुल नहीं चल का कि अजिए कर दिये गए सुपर टेकल ओन है और नवीन कुपार इसमेरेड में नवीनाज बहतर कर नहीं पाए को बिलाकर छटी रेड है नवीन की बढ़िया टेकल गुजरात का डिफेंस अब गरज में लगा है हादी ओष्टो का सुपर टेकल यह नहले पर दहला है मिराण शेख ने धमाका कर दिया है ओल आउट कर दिया है गुजरात फॉचिन जाएंट्स को बिल्डी टॉफ ट्री रेडिंग तीम्स में उनका शमार है मिराण शेख इसमेरेड कर 21.6 उनका ओन एंड एवरेज है हर मकाबले में लेकिन आज अपने उस से काफी पीछे और यहां तो स्केप रूट पर उतुराज कड़े थे लेफ्ट कॉर्णर कहां पर खड़ा हुए वो कॉर्डर राइडिंग काफी एडवांक्स अगर अंदर आएंगे तो शिकार हो जाएंगे और लगातार डिफेंस को डिक्टेट कर रहे हैं सचिन विटला अवन बोनस करना जानते हैं लेकिन बोनस लाइन पर प्रवेश भैसवाल सुनील की चोड़ी मिरोधी रेडर की कबर कोड़ी वो डाइड है इसलिए राजेश नर्वाल एक डिफेंडर अंदर आए हैं सचिन को पॉइंट लेना होगा राजेश को ही आउट किया है स्कॉर ब इसकी शायद सभी शितत के साथ विफिचादी गुज्राट फॉर्चियंट्स अपने मैट पर नो मकाणलों के बाद पहली शिकस्त उन्हों ने खाई हैं सीजन 6 में 9 मैच्टस के बाद पहली शिकस्त उन्हों और दिल्ली ने पहली बार गुजरात फॉर्चिन चाइंट्स को हराया है बहुत कुछ दाओं पर था गुजरात का और वो दवाब आखरी लम्हों में काम कर गया